आप यहां पे देख सकते हैं कि आपका फौणपे से स्टेटमेंट यहां पे डॉणलोड हो चुका है फौणपे अपसे किसी भी बैंक का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं आगे है निइव अबडेट तो चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ किस तरह से आप phone page से bank statement निकाल पाएंगे phone page से bank statement निकाले के लिए सबसे पहले आप आजाई नीचे और यहाँ पे बहुत सारे option आपको दिखेंगे तो यहाँ पे आपको history वाले option पे आपको click कर देना है जैसी आप history वाले option पे click करते हैं बिल्कुल मैं आपको live दिखाऊंगा तो आप यहाँ पे देख सकते हैं download statement तो यही से अगर आप video को छोड़ के भाग जाईएगा तो आप कभी भी statement नहीं निकाल पाईएगा तो बहुत सारे trick है तो इस video को पुरा दिखें तभी आप जो है phone page से किसी भी bank का statement आप निकाल सकते हैं या download कर सकते हैं तो जहाँ पे आप history का option देखते हैं वही पे आप देख सकते हैं एक download statement दिया गया है एक filter का option दिया गया है तो finally हम जो है यहाँ पे download statement वाले option पे आप click कर देंगे और क्लिक करने के बाद यहां पे देख सकते हैं आप 30 दिन का निकाल सकते हैं और यहां पे आप 90 दिन का निकाल सकते हैं लास्ट 365 दिन का भी आप यहां पे निकाल सकते हैं और आप कस्टम डेट भी कर सकते हैं किस डेट से किस डेट तक आपको निकालना ये भी आप निकाल सक जिसे 2022 से 23 तक आप निकाल सकते हैं, 2021 से 22 तक आप निकाल सकते हैं, और 2020 से किस तक भी निकाल सकते हैं, तो चलिए हम यहां पर range वाले option पर खिलिक कर देते हैं, तो मुझे जो है यहां पर last 90 दिन का यहां पर statement निकालना है, तो कैसे निकालेंगे, तो simply आप क्या करेंगे, इन म इसके बाद इस page को नीचे थोड़ा सा कर देना है, प्रोसीर वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है, तो आप यहां पर देख सकते हैं कि आपका statement जो है, यहां पर बिलुकुल पूरी तरगे से statement यहां पर download हो चुका है, इसके बाद भी इस statement पर आप click करेंगे, और यहां पर एक PDF आएगा, पीडियो बाले option पर आप click करेंगे, यहां पर देख सकते हैं कि आपका phone pay से यहां पर statement आप यहां पर देख सकते हैं, तो मैं आपको बताना चाहते हूं अगर आप phone pay का statement download करना चाहते हैं, जो भी आपका phone pay में bank account link है, उसी का आप यहां पर bank का statement download कर सकते ह चलिए हम आपको file में दिखाते हैं, यह file में गया है या नहीं, तो यहां पर हम अपना file open कर लेते हैं, चलिए हम यहां पर file पर click कर देते हैं, और यहां पर document वाले option पर हम आ जाते हैं, तो यहां पर देख सकते है, phone pay statement आ चुका है, और यहां पर PDF वाले option पर click करके, तो यहा क्या करेंगे प्ले स्टोर से जाके फॉन पे को एक बार जो अपडेट कर लिए उसके बाद यहां पर डाउनलोड का स्टेट्मेंट यहां पर आ जाएगा